माध्यमिक शिक्षा बोर्ड RAJASTHAN ने आज रीट अभ्यर्थियों को धनतेरस के मौके पर रीट परीक्षा 2021 का परिणाम जारी कर दिया। इस परीक्षा में राजसमंद के अजय वैष्णव वैरागी ने 148 अंक प्राप्त कर पहला स्थान प्राप्त किया है, जबकि दूसरे स्थान पर उदयपुर के गोविंद सोनी और तीसरे स्थान पर भीलवाड़ा के अभिजीत शर्मा रहे। बोर्ड अध्यक्ष डॉक्टर डीपी जारोली ने सही सवा आठ बजे इस परीक्षा के परिणाम को जारी किया। परीक्षा के प्रथम स्तर के लिए बारह लाख सड़सठ हजार सात सौ पिचासी अभ्यर्थी पंजीकृत हुए थे, जिनमें से दस लाख उन्नीस हजार सात सौ चौंसठ अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल हुए। अदालत के आदेश के बाद प्रथम स्तर के तीन लाख तीस हजार छह सौ चार अभ्यर्थियों का परिणाम रोका गया है। वहीं आरक्षित वर्ग के आवेदकों में से एक लाख तिरसठ हजार चौहत्तर अभ्यर्थियों ने साठ प्रतिशत से अधिक अंक प्राप्त किए हैं। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग की श्रेणी के एक लाख चालीस हजार चालीस अभ्यर्थियों ने पचपन प्रतिशत से अधिक अंक प्राप्त किए हैं। दिव्यांग श्रेणी के सात हजार छह सौ उनतीस अभ्यर्थियों ने चालीस प्रतिशत से अधिक अंक प्राप्त किए हैं, जबकि सहरिया जनजाति की श्रेणी के सोलह हजार नौ सौ अड़तालीस अभ्यर्थियों ने छत्तीस प्रतिशत से अधिक अंक प्राप्त कर परीक्षा की पात्रता को प्राप्त किया है। इस अवसर पर बोर्ड अध्यक्ष डॉक्टर डीपी जारोली ने बताया कि रीट परीक्षा के लिए बारह लाख सड़सठ हजार पाँच सौ चालीस अभ्यर्थी पंजीकृत हुए थे, जिनमें से दस लाख बत्तीस हजार आठ सौ पचपन अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल हुए थे। आरक्षित वर्ग के आवेदकों ने तीन लाख उनतीस हजार छह सौ चालीस परीक्षार्थियों ने साठ प्रतिशत से अधिक अंक प्राप्त किए हैं। वहीं अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग तथा आर्थिक रूप से कमजोर श्रेणी के तीन लाख बयासी हजार एक सौ बारह परीक्षार्थियों ने पचपन प्रतिशत से अधिक अंक प्राप्त किए हैं। विधवा, परिपक्व, भूतपूर्व सैनिक श्रेणी के सात हजार दो सौ एक परीक्षार्थियों ने पचपन प्रतिशत से अधिक अंक अर्जित किए हैं। दिव्यांग श्रेणी के बारह हजार छह सौ उनसत्तर अभ्यर्थियों ने चालीस प्रतिशत से अधिक अंक प्राप्त किए हैं। वहीं सहरिया जनजाति श्रेणी के इकतालीस हजार नौ सौ नब्बे परीक्षार्थियों ने छत्तीस प्रतिशत से अधिक अंकों के साथ इस परीक्षा की पात्रता को प्राप्त किया है। गौरतलब है कि RAJASTHAN माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा रीट परीक्षा का आयोजन पांचवी बार किया गया है। मुख्य परीक्षा 26 सितंबर 2021 तथा अलवर जिले के परीक्षा केंद्र की शेष परीक्षा 16 अक्टूबर 2021 को आयोजित की गई। RAJASTHAN अध्यापक पात्रता परीक्षा 2021 लेवल प्रथम बीएड और डीएलएड योग्यता रखने वाले परीक्षार्थियों का परीक्षा परिणाम अदालत में दायर याचिका के आधार पर अदालती आदेश से रोका गया है। इसी के साथ रीट लेवल प्रथम और द्वितीय के जिन अभ्यर्थियों पर अनुचित संसाधनों का उपयोग करने पर कार्यवाही की गई है अथवा की जा रही है, उनका परिणाम भी रोका गया है और उनके विरुद्ध उचित कानूनी कार्यवाही प्रक्रियाधीन है।
जारी हुआ है, किस तरीके का रिजल्ट रहा और क्या रहा?
हमने आज लेवल प्रथम रीट परीक्षा लेवल प्रथम, लेवल द्वितीय और अलवर में हुई परीक्षा 16 अक्टूबर तीनों का परीक्षा परिणाम जारी किया है। परीक्षा परिणाम अच्छा रहा है।
मेहनत कश बच्चों को आज दिवाली का हमारी ओर से तोहफा है। जिन बच्चों का नहीं हुआ उनके साथ हमें भी दुख है, लेकिन ये जीवन का अंतिम पड़ाव नहीं है। उन सभी अभ्यर्थियों को मैं मेरी ओर से कहना चाहूँगा कि मेहनत करें, जीवन का अंतिम पड़ाव नहीं है, कार्य करते रहे, सफलता जरूर मिलेगी।